राम के नाम पर एक स्पेक्टेकल क्रिएट किया, उससे भी कोई फ़ायदा नहीं, चलो ये करते हैं। लेकिन कर्पूरी जी के राजनीति को समझने के लिए ना सांकेतिकता से ऊपर जाना होगा, लिया जाएगा। अकेले हो गई, वो अलग हो गई, ये सब बहुत एक्सट्रीम रिएक्शंस हैं, इससे बचना चाहिए।
News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। इंडिया ब्लॉक को बड़ा झटका लगा है। Mamta Banerjee ने साफ ऐलान कर दिया है कि वो चुनाव अलग लड़ेंगी, इंडिया अलायंस से अलग चुनाव लड़ेगी Mamta Banerjee. उन्होंने ये बड़ा ऐलान किया है, जिसके बाद राष्ट्रीय जनता दल की तरफ से बयान सामने आया है। सांसद राज्यसभा Manoj Jha ने बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा है कि जिस प्रकार से Mamta Banerjee का ये बयान सामने आया है, लेकिन इस पर मिल बैठकर बात कर लिया जाएगा। जिस प्रकार से भारत रत्न दिया गया है कर्पूरी ठाकुर को, और उसके बाद ये बड़ा झटका जो है वो इंडिया अलायंस को लगा है। इंडिया अलायंस में लगातार ये मुख्यमंत्री nitish kumar जो है वो तमाम लोगों को एकजुट करने में लगे हुए थे, तमाम लोगों को एकजुट करके चुनाव लड़ने की बात हो रही थी। ऐसे में बड़ा झटका जो है वो इंडिया अलायंस को लगा है। Mamta Banerjee ने साफ तौर पर कह दिया है कि वो चुनाव अलग लड़ेंगी। तो nitish kumar ने जो गठबंधन तैयार किया उसमें से पहला विकेट जो है एक तरीके से कहा जाए कि वो गिर चुका है। Mamta Banerjee सभी बैठक में जा रही थी, लेकिन इस बार जो वर्चुअल माध्यम से बैठक हुई थी उस बैठक में Mamta Banerjee शामिल भी नहीं हुई। और जो है बड़ी बात जो ये कही जा रही है कि Mamta Banerjee ने साफ तौर पर इस बात को लेकर ऐलान कर दिया है कि अब वो चुनाव जो है वो अलग लड़ेंगी। हालांकि Manoj Jha ने कहा है कि इस पर मिल बैठकर बात कर लिया जाएगा और हम लोग साथ चुनाव लड़ेंगे। और जो बात कही जा रही है कि भारत रत्न मिला है तो इससे nitish kumar जो है इधर से उधर हो सकते हैं। इन तमाम तरह के कयासबाजियों को लेकर Manoj Jha ने अपनी बातों को रखा है। क्या कुछ कहा है सुनवाते हैं बयान।
आप लोगों को ना शब्द संपदा थोड़ी बढ़ानी होगी। Back foot, front foot, reverse, ये सब नहीं होता है ना। कर्पूरी जी की राजनीति का मतलब क्या है? कर्पूरी जी की तरह का सोच। कर्पूरी जी की राजनीति का मतलब है हाशिए के लिए चिंता। मोदी जी के व्यवहार में तो चिंता वो अंबानी अडानी के लिए दिखती है, वो हाशिए के लिए नहीं दिखती है। हाशिए के लिए दिखती तो असमान आय वितरण पे बात करती, हाशिए के लिए दिखती तो बेरोजगारी पे बात होती, हाशिए के लिए दिखती तो भय, भूख और घृणा पर बात होती। जाहिर तौर पर ये डिमांड लगातार था। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जिनके वैचारिक गुरु थे कर्पूरी जी, हमारे मुख्यमंत्री जी nitish kumar जी, उनकी पार्टी सदन के अंदर हम लोगों ने कई दफ़ा ये प्रश्न उठाया और 2-2.5 वर्ष पूर्व बड़े पुरजोर तरीके से तेजस्वी जी हमारे डिप्टी सीएम ने प्रधानमंत्री के समक्ष ये बात उठाया। तो जाहिर है कि अभी 22 जनवरी के बाद प्रधानमंत्री जी को लगा कि ये जो हमने राम के नाम पर एक स्पेक्टेकल क्रिएट किया, उससे भी कोई फ़ायदा नहीं, चलो ये करते हैं। लेकिन कर्पूरी जी के राजनीति को समझने के लिए ना सांकेतिकता से ऊपर जाना होगा।
Mamta Banerjee ने कहा कि इंडिया अलायंस से अलग लड़ेंगे, तो आप कैसे देख रहे हैं?
Mamta Banerjee अलग हो गई, वो अकेले चुनाव लड़ेंगी, क्या इंडिया की क्या स्थिति है?
नहीं, Mamta Banerjee अलग हो गई, उन्होंने फोन करके आपको कहा नहीं, उन्होंने कहा कि अकेले चुनाव लड़ेंगी।
नहीं सर, वो अनाउंस कर दिया
ये अंतर्विरोध सुलझा लिया जाएगा। अकेले हो गई, वो अलग हो गई, ये सब बहुत एक्सट्रीम रिएक्शंस हैं, इससे बचना चाहिए।
एक सवाल और, जीतन राम मांझी ने कहा है कि 25 के बाद nitish kumar आरजेडी का साथ छोड़ देंगे, lalu yadav क्योंकि tejashwi yadav को सीएम बनाना चाहते हैं।
लेकिन
मैं तो सीधे तौर पर कहता हूँ, जीतन राम मांझी जी को मैं एक राजनेता मानता था और वही मानता रहूँगा। ज्योतिष विधा उन्होंने कब सीख ली, क्योंकि वो तो कर्मकांड से दूर रहते हैं। ज्योतिष विधा कब आ गई जीतन राम मांझी जी को मुझे नहीं पता।
सीट बंटवारा bihar में कब तक?
सीट बंटवारा
आप कह दीजिए कब तक कर दें, नहीं आप कह दीजिए उसी हिसाब से कर
नहीं, आप
नहीं सर, समस्या
देंगे।
नहीं, कब तक सर?
ये है कि यूपी में आरएलडी और उसके बीच हो गई, बंगाल में Mamta Banerjee अकेले लड़ने के लिए तैयार हो गई।
नहीं, आपकी मंशा क्या है कि इंडिया ब्लॉक के बारे में बुरी खबर सुना है लोगों को?
नहीं, bihar एक महत्वपूर्ण है।
अगर ये मंशा है तो नहीं, इस मंशा का मेरे पास कोई इलाज नहीं है। हाँ, लेकिन मुझे ये पता है कि सब कुछ बेहतर तरीके से होगा और मैं समझता हूँ कि आप लोग भी हर्षोल्लास के साथ उसकी घोषणा करेंगे।